नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं आप लोगों की सेवा में। दोस्तों, आइए आज हम सभी जानते हैं विजयसार पेड़ के कुछ फायदों के बारे में और यह किस प्रकार से हमारे शरीर के लिए बेनिफिशियल होती है और इसके कुछ नुकसानों के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले आपको बता देते हैं विजयसार आखिर है क्या। दोस्तों, विजयसार पेड़ का उपयोग प्राचीन समय से ही औषधीय उपयोग के लिए किया जा रहा है। विजयसार के फायदे मुख्य रूप से मधुमेह जैसी समस्या को दूर करने के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा विजयसार बहुत सी अन्य स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करने में काफ़ी सहायक माना जाता है। दोस्तों, इस औषधीय पेड़ को मलबार कीनो कहते हैं, जिसे भारत में विजयसार के नाम से जाना जाता है। विजयसार का वैज्ञानिक नाम पेट्रोकार्पस मार्सुपियम है। औषधीय गुणों के कारण इस पेड़ का विभिन्न औषधियों के निर्माण में व्यापक उपयोग किया जाता है, विशेष रूप से मधुमेह के रोगियों के लिए। दोस्तों, इस पेड़ छाल का उपयोग किया जाता है, साथ ही इस पेड़ की लकड़ियों से बने बर्तनों का भी उपयोग भोजन करने और पानी पीने के लिए उपयोग में लिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, ये तो था इसका छोटा सा परिचय। अब आपको बताते हैं इसके फायदों के बारे में। दोस्तों, मधुमेह की रोकथाम करने के लिए विजयसार एक प्रभावी उपाय माना गया है। विजयसार का उपयोग कर आप मधुमेह के लक्षणों को कम कर सकते हैं। विजयसार रक्त शर्करा के स्तर को कम करने के साथ ही कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। नियमित रूप से विजयसार का सेवन करने से यह मधुमेह के लक्षणों जैसे कि बार बार पेशाब आना, बार बार भूख लगना, प्यास लगना, शरीर में दर्द और जलन की समस्या, इन सभी को कंट्रोल में रखता है। इसके औषधीय रूप में विजयसार का उपभोग करने के साथ ही कुछ लोग इसकी लकड़ी से बने बर्तनों से भोजन करने की भी सलाह देते हैं। दोस्तों, यह खून की कमी होने से शरीर में रोकता है। जी हाँ, जिन लोगों को एनीमिया या फिर खून की कमी होती है उनके लिए विजयसार बहुत ही फायदेमंद जड़ी बूटी साबित हो सकती है। विजयसार में मौजूद पोषक तत्वों में आयरन भी शामिल होता है, जिसकी उच्च मात्रा होती है। आयरन की कमी से एनीमिया की समस्या होती है, क्योंकि रक्त उत्पादन और हीमोग्लोबिन के लिए लोहे की आवश्यकता होती है। आप अपने शरीर में आयरन की कमी को दूर करने के लिए विजयसार के लाभ उठा सकते हैं। यह आपके शरीर में रक्त उत्पादन को वृद्धि कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों, प्राचीन समय से ही विजयसार का उपयोग औषधि के रूप में किया जा रहा है, जो कि दस्त का इलाज कर सकता है। दस्त होने के दौरान निर्जलीकरण की समस्या हो सकती है, जिसके गंभीर परिणाम होते हैं। दस्त से ग्रसित व्यक्ति को बहुत अधिक थकान, सुस्ती और कमजोरी महसूस होती है, लेकिन दस्त का इलाज करने के लिए विजयसार का उपयोग किया जा सकता है। दस्त का उपचार करने के लिए आप विजयसार की छाल का उपयोग कर सकते हैं। आप विजयसार की छाल का पेस्ट बनाएं, जिसे आम और आंवला की छाल का उपयोग किया जा सकता है।
इसके अलावा दोस्तों, यह पेट के कीड़ों को मारने में काफ़ी प्रभावी उपचार इसका माना जाता है। हाथी पांव का इलाज करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, इसकी जो लकड़ी होती है उससे फ्रैक्चर ठीक करने में मदद मिलती है। श्वसन समस्याओं को दूर करने में भी इसका काफ़ी उपयोग होता है। तो दोस्तों, देखा आपने, ये थे इसके कुछ लाजवाब फायदे। अब जानते हैं इसके कुछ साइड इफेक्ट के बारे में और किन लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए उसके बारे में थोड़ी जानकारी। दोस्तों, मानव स्वास्थ्य के लिए विजयसार बहुत ही फायदेमंद होती है, लेकिन आवश्यकता से अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से कुछ दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों को उनकी शारीरिक क्षमता के अनुसार भी विजयसार का सेवन कुछ परेशानियों को बढ़ा सकता है। बंधनकारी गुण होने के कारण विजयसार का उपयोग दस्त के इलाज में किया जाता है, इसलिए कब्ज की समस्या से ग्रसित व्यक्ति को इसका उपभोग करने से बचना चाहिए। यदि आप मधुमेह का उपचार करने के लिए दवाओं का सेवन कर रहे हैं तो औषधि उपयोग के रूप में विजयसार का सेवन करने से बचें, क्योंकि यह आपके शरीर में ब्लड शुगर को के स्तर को बहुत कम कर सकता है। तो दोस्तों, देखा आपने, ये थे एक आयुर्वेदिक औषधीय पौधा या फिर पेड़ जिसे हम विजयसार के नाम से जानते हैं भारत में, उसके कुछ फायदे और उपयोग और नुकसानों के बारे में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूं आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगती है, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।